किसान साथियों नमस्कार, जोहार। एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ, और ख़ास करके आज की वीडियो उन लोगों के लिए मैं बना रहा हूं जो महिलाएं घर में बैठी हुई हैं, कुछ करना चाहती है, उनके पास पर्याप्त जगह है, तो अगर वो बकरी पालन में आएंगे तो किस तरह से उनका इनकम बढ़ेगा, कितना समय देना होगा, क्या उनको करना होगा, सारी जानकारी दोस्त आज की वीडियो में समाहित रहेगी। चूँकि इस फार्म के जो ऑनर है वो महिला है, महिला द्वारा ये फार्म संचालित होता है, तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज की वीडियो में, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ का व्यवस्था बता देता हूँ। तो बहुत ज़्यादा बकरी नहीं है, फिर भी यहाँ का जो व्यवस्था है काफ़ी शानदार है। छोटा सा ये फार्म है दोस्त, और सब के लिए अलग अलग व्यवस्था। जैसे कि यहाँ पर ये केज बना हुआ है, तो ये केज है मदर गोट के लिए, यहाँ पर सिर्फ मदर गोट रहती है। और ये जो केज है आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर सिर्फ बधिया जो खसी होते हैं उसके लिए ये बनाया हुआ है। यहाँ पर प्रेग्नेंट गोट के लिए है। तो यहाँ पर देख लीजिए पीछे एक छोटा सा केज बनाया हुआ है, जाली है, तो यहाँ पर ये मेमने को रखते हैं। और इधर इनका ब्रीडर है, तो दो ब्रीडर अभी फ़िलहाल इनके फार्म में है। एक बरबरी नस्ल का है जो आप देख रहे हैं ओरिजिनल में ये है, काफ़ी बदमाश भी है, और दूसरा यहाँ पर है बरबरी का ही है लेकिन क्रॉस का है। तो और कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएंगे असील नस्ल के मुर्गियाँ मुर्गियाँ और मुर्गे जो फाइटर होते हैं, तो उसका भी यहाँ पर पालन होता है। तो चलिए कंप्लीट जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। जो आप देख पा रहे होंगे यही इस फार्म के ऑनर हैं। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी हमारे फार्म पर स्वागत है।
तो सबसे पहले ये बताइए कि आप तो गृहिणी हैं, घर में भी बहुत सारा काम करना होता होगा, बच्चे को स्कूल भेजना होता होगा, खाना वाना बनाना होता होगा, तो उसके अलावा फिर ये बकरी पालन करने की क्यों सोची और इसी के लिए समय आप कहाँ से निकाल लेती हैं?
सब काम वाम करके मैं समय निकालते हैं कि अपना खुद का बिजनेस है, इसलिए समय निकाल।
खुद का बिजनेस है बोलिए। तो आप आप तो बकरी पालन यहाँ पर कर रही हैं ना, आपका जो मायका होगा वहाँ से तो कुछ बोलते होंगे भाई कि आप कुछ नहीं मिला तो बकरी पालन करना शुरू कर दी हो।
हाँ, बोलते हैं कि अब सब घर का काम करके तुम बकरी पालन पर आ रही हो, को, कोई तो खास मतलब तो होगा। हम बोले हाँ है।
तो क्या बोलती हैं उनको आप?
कि हमको अच्छा लगता है बकरी पालने में, इसलिए।
अब ये नहीं बोलती हैं कि भाई इनकम यहाँ से हो रहा है तो हम काहे कहीं पर हम दूसरे जगह जाए, दूसरे जगह कहीं जाएंगे तो फिर घर से बाहर निकलना पड़ेगा, ये हमारे घर में ये बिजनेस हो रहा है।
हम्म, मेरा घर में ही ये बिजनेस हो रहा है, कहीं जाएंगे तो समय का भी, हाँ कहीं जाएंगे तो घर से भी बाहर निकलना पड़ेगा। ये तो अपना खुद का बिजनेस है, जब मन करेगा तब मैं कर करूँगा। दो घंटा शाम, दो घंटा सुबह का काम है, कर ले।
यानी कि दो घंटा सुबह में, दो घंटा शाम में इसमें समय देने की ज़रूरत पड़ती है। आ, उसके बाद फिर अपना कोई दिक्कत नहीं, अपना घर का काम करते रहें और बस खाली देख रेख करते रहें।
हाँ। हाँ, कहीं देख रेख करते रहते हैं।
तो ये बताइए कि अभी आपके फार्म में जो अभी देख रहे हैं, आ, बकरियों की संख्या कितनी है, यानी कहे तो पूरा जानवर की संख्या कितनी है, मेमने और मदर गोट दोनों मिला करके?
मेरे बकरियों की संख्या सैंतीस है।
अभी सैंतीस है।
हाँ।
तो इन लोगों को क्या क्या खिलाते हैं?
अभी खिलाते हैं, दिन में सुबह चराई पर रखते हैं, अब दोपहर में कुछ चोकर चोकर कुटी देते हैं, फिर शाम में भी चराई पर रखते हैं।
तो चराई पर तो आप तो नहीं लेकर जा सकती हैं, तो कौन चराई पर लेकर जाते हैं?
नहीं। हाँ, मेरा मेरा ससुर ले जाते हैं, मेरा हस्बैंड कभी घर में रहते हैं तो ले जाते हैं।
यानी कि सुबह और शाम में अपनी बकरियों को चराई पर रखते हैं, जिसको आपके ससुर जी हैं वो चराई पर लेकर जाते हैं, और फिर आपके हस्बैंड है वो अगर घर पर रहें तो वो चराई पर लेकर जाते हैं, और उसके बाद फिर यहाँ पर इनको यहीं पर खिलाते हैं।
हाँ।
तो तो अभी देख रहे हैं ये नेपियर बांध कर रखी है, तो इसी हिसाब से खिलाती हैं।
हाँ, यहीं पर फिर खिलाते हैं। हाँ।
और भूसा वगैरह देती हैं कि नहीं?
हाँ, देते हैं, भूसा वगैरह देते हैं।
तो मैडम ये बताइए कि इतनी सारी बकरियों का एक साथ पालन आप कर रही हैं, अगर बीमार हो जाए तो कैसे उसकी पहचान करती हैं, कैसे उसका इलाज करती हैं?
बकरी एक सुस्त रहती है, एक जगह कोना में जाके बैठ जाती है, मूड़ी झुका के बैठती है, गोबर करती है, उससे पहचान करते हैं, फिर उसका टेम्परेचर नापते हैं और उसका नाक बहते हैं।
तो उसका जैसा लक्षण होता है उस हिसाब से उसका इलाज करती हैं।
वो हाँ, उस हिसाब से इलाज करते हैं।
बिल्कुल दोस्तों, चूँकि पहली बार ये कैमरा फेस कर रही हैं इसलिए जो करती हैं वो भी नहीं बता पा रही हैं। और आप भी जानते हैं अगर बकरी या खसी जो भी हो बीमार अगर होता है होती है तो फिर कोना अपना पकड़ लेगी, बिल्कुल ही झुंड से अलग हो जाती है, सर नीचे झुका लेती है, तो पता चल जाता है भाई कि उसको या तो टेम्परेचर हो गया, तो पेट में दर्द हो या तो फिर गैस हो या कुछ भी हो, वो बीमार है। तो उसी हिसाब से अपना ये लक्षण देख लेती है और उसका इलाज भी ये करती है। तो कितने दिन से ये बकरी पालन आप कर रही हैं?
हो गया दो साल।
दो साल। तो दो साल में कुछ इनकम नज़र आ रहा है? क्योंकि शुरू में तो इनकम नहीं आता है, अब वो आप भी जानती हैं समय लगता है बकरी पालन में आमदनी होने में, तो बकरी पालन से आमदनी होने में समय लगता है, एक दो साल समय लगता है, तो दो साल तो आपका हो गया, तो अब नज़र आ रहा है इसमें कुछ की आमदनी हो रहा है?
हाँ, अब नज़र आ रहा है कि आमदनी होने वाला है।
अभी तक चूँकि दो साल आप गुजार चुकी हैं, दो साल से बकरी पालन कर रही हैं, तो कितने जानवरों की यहाँ से बिक्री हुई है?
बीस पच्चीस तो बिक्री हो गए हैं और घर में भी जो हम लोग को पूजा होता है उसमें हम लोग बलि देते हैं।
बिल्कुल दोस्तों, चूँकि झारखंड जो राज्य है बस एक बहाना चाहिए, कोई भी पूजा हो, अगर बर्थडे हो उसमें भी मटन चाहिए, मनसा पूजा है, सूर्याहू है या और भी बहुत सारे चीज़ें हैं, काली पूजा हो, तो सब में इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो 20-25 तो ये बेच चुकी है यहाँ से, उसके अलावा घर में भी इस्तेमाल हुआ होगा ना?
हाँ, घर में भी इस्तेमाल घर में भी दस पंद्रह का इस्तेमाल हो गया है।
लगभग घर में अभी कितना इस्तेमाल हो चुका है? 10-15 इस्तेमाल हो गया है।
हाँ।
चलिए अच्छी बात है। तो बिका भी है और इस्तेमाल भी हुआ है, तो जो भी पैसा शुरू में लगा होगा तो उतना तो निकल गया आपका।
हाँ, निकल गया।
तो कैसा लग रहा है ये व्यवसाय आपको?
हमको बहुत अच्छा लग रहा है इस व्यवसाय करने में।
तो बहुत सारी महिलाएं भी आपको मैडम देख रही हैं, वैसी भी महिलाएं देख रही होंगी जो कुछ करना चाहती हैं लेकिन चूँकि बाहर वो निकलने का उनका या पाबंदी है बाहर निकलने में, वो बाहर निकल कर काम नहीं कर सकते, लेकिन कुछ करना चाहती है। अगर उनके लिए अगर देखा जाए तो बकरी पालन कैसा व्यवसाय है?
बहुत अच्छा व्यवसाय है।
क्योंकि आप महिला हैं, महिला तो चाहती है भाई कि दो पैसा मेरे हाथ में भी आए, तो उनके लिए कैसा व्यवसाय है?
हाँ। बहुत अच्छा।
कौन कौन सी सावधानी रखनी होती है और कितना समय देना होता है, एक बार फिर से बता दीजिए।
समय सुबह और शाम दो दो घंटा का समय लगता है।
अच्छा अच्छा, सावधानी कौन कौन से रखना होता है?
और वही बीमारी का।
बीमारी का, यानी कि बीमारी का पहचान, उसका इलाज वगैरह खुद से अपना कर लेना।
हाँ। हाँ।
शुरू में तो दिक्कत होता होगा आपको?
हाँ, दिक्कत आया था, बहुत दिक्कत आया था शुरू में।
हाँ, लेकिन अब दिक्कत नहीं आता है क्योंकि अब अनुभवी किसान हो गई हैं।
दिक्कत नहीं आया। हाँ, अब अनुभवी हो गए हैं, जो उसका लक्षण देख लेते हैं और उसके बाद इलाज करने लगते हैं।
हाँ, तो इतनी सारी बकरियों का पालन करती हैं आप, तो वैक्सीन वगैरह देती हैं कि नहीं?
हाँ, देते हैं वैक्सीन वगैरह।
कौन कौन सा वैक्सीन देती हैं और क्यों देती हैं वैक्सीन? वैक्सीन देना क्यों ज़रूरी है?
वैक्सीन देने देते हैं इसलिए कि बकरी मेरा बीमार ना हो, इसलिए।
अच्छा अच्छा, तो सब बकरियों को वैक्सीन देती हैं?
हाँ, सब बकरियों को देते हैं।
और चराई पर भी आप रखती हैं बकरियों को, क्योंकि आपके ससुर जी और हस्बैंड चराने जाते हैं, तो कृमिनाशक दवा जो होता है, पेट में जो कीड़े हो जाते हैं, उसको उसके लिए कुछ दवा करते हैं कि या डिवार्मिंग करती हैं कि नहीं?
हाँ, करते हैं, तीन तीन महीना में करते हैं डिवार्मिंग।
अच्छा, तीन तीन महीना पर वो करती हैं।
हाँ।
चलिए अच्छी बात है। तो यहाँ से जो मैडम आप जानवर बेचती हैं तो पठिया बेचती है या तो फिर खस्सी बेचती हैं या तो फिर अंडुल बेचती हैं?
पठियाओ बेचते हैं और वो वाला पट्ठाओ बेचते हैं।
अच्छा, पटिया पटिया पठा दोनों बिकता है यहाँ से।
हाँ, दोनों बिकता है।
तो बेचने के लिए कहाँ कोई यहाँ पर आते हैं या फिर आपको कहीं लेकर जाना होता है?
नहीं, यहाँ से ही ले जाता है।
तो कैसे, क्या तरीका है आपका यहाँ से जानवर बेचने का? जैसे मान लीजिए ये आपका अभी हमारे भाई देख रहे हैं, ये कितने दिन का ये ये बकरा है?
ये एक साल का हो गया है।
ये एक साल का हो गया है। कितना वजन होगा अप्रॉक्स, कुछ तो अंदाज होता होगा आपके पास?
हाँ, पच्चीस किलो हो गया होगा।
पच्चीस किलो हो गया है, एक साल का है, ब्लैक बंगाल बकरी का है। चूँकि आप ब्लैक बंगाल बकरी और बरबरी बकरी की फार्मिंग कर रही हैं, मिक्स ब्रीड की फार्मिंग कर रही हैं, तो कितना कीमत आपको मिलना चाहिए इसका?
इसको बारह हज़ार में बेचेंगे।
इसको बारह हज़ार में बेचेंगी। तो इस तरह से साल में कितने खस्सी आप तैयार कर, करती हैं?
बारह हज़ार में। साल में कम से कम पंद्रह गो खस्सी तैयार करते हैं।
तो इनको अलग से कुछ भोजन देती हैं या जो बकरियों को देते हैं वही देती हैं?
नहीं, इसको इन लोग को अलग भोजन देते हैं।
ये अलग देती हैं, थोड़ा सा बढ़िया अनाज उनाज देती हैं।
हाँ। हाँ, पूरा अनाज देते हैं।
मैडम यहाँ देख रहे हैं कि जो मेमने हैं उसके लिए अलग एक पिंजरा बनाई है, ये क्यों बनाई है?
ये बनाए हैं बच्चों को रखने के लिए, जब जन्म होता है तो मिट्टी उट्टी चाटता है, इसीलिए यहाँ पे रखते हैं भर के, उसमें बोरा वोरा बिछा के, ताकि मिट्टी ना चाटे।
अच्छा, मिट्टी चाटने पर क्या दिक्कत होता है?
पूरा ही पैखाना करने लगता है।
अच्छा अच्छा, पैखाना कर लेता है। दोस्तों देख लीजिए, कहीं से ट्रेनिंग नहीं ली है मैडम, लेकिन फिर भी इतना ये जानती हैं कि अगर मेमने को सही सुरक्षित रखना है तो उसको ज़मीन से दूर रखना होगा, इसीलिए देखिए केज बनाए हैं और केज में अपने मेमनों को ये रखती हैं ताकि वो मिट्टी से संपर्क से दूर रहें, मिट्टी खाए नहीं, और साथ इसलिए भी रखती होंगी कि हाँ समय समय पर बकरियों को परेशान ना करे, क्योंकि समय पर इनको दूध भी मिलना चाहिए।
समय समय पर बकरी को पिलाते हैं दूध निकाल निकाल हमेशा नहीं पिलाते हैं, तीन टाइम पिलाते हैं, सुबह शाम रात को।
हाँ, हमेशा नहीं पिला और रात को। चलिए अच्छी बात। तो मैडम आगे की क्या योजना है, इसी तरह से इतना ही रखना है या इससे और आगे बढ़ाना है आपको?
इससे और आगे बढ़ाना है।
और आगे बढ़ाना है।
हाँ।
एक और सवाल है मैडम कि बकरी है तो इसका जो प्राकृतिक भोजन होता है वो हरा चारा होता है। आपके तरफ तो चूँकि आप भी चूँकि चराई करवाती हैं, चूँकि आपके ससुर जी या तो फिर आपके हस्बैंड चराई करवाती है, इसके अलावा अगर चूँकि विषम मौसम जब होता है, जब बहुत ज़्यादा बरसात हो गया तो या तो बहुत ज़्यादा ठंडी हो गया, तो उसी समय इन लोगों को क्या खिलाती हैं?
उसके लिए रखे हैं हरा चाय थी, सूखा चारा रखे हैं।
अच्छा अच्छा।
और जब पानी उनी पड़ने लगता है तो सूखा चारा देते हैं खाने के लिए इन लोग को।
अच्छा, उस समय जब बाहर बकरियों को नहीं ले जाती है या नहीं ले जा सकते हैं, उस समय इन लोगों को यहाँ पर स्टॉल फिट करवाती हैं, सूखा भूसा खिलाती है ना, तो सूखा भूसा में क्या शामिल करती है, क्या देती हैं? गेहूं का भूसा देती हैं या तो पराली देती हैं या तो फिर दलहनी भूसा देती हैं?
दलहनी भूसा देते हैं।
अच्छा, दलहनी भूसा देती हैं।
हाँ।
तो चूँकि झारखंड में तो मैडम यहाँ पर दलहनी होता नहीं है, तो कहाँ से लेकर आ गई?
नहीं तो बाहर से मंगवा के रखते हैं।
अच्छा अच्छा, बाहर से मंगवा कर रखती हैं दलहनी भूसा, इन लोगों को दलहनी भूसा उस समय देती हैं।
हाँ, दलहनी भूसा देते हैं और फिर पुआर रहता है कुटी काट के उसमें चोकर मिला के देते हैं खाने के लिए।
बकरियों को पहला है कि दलहनी भूसा देती है, उसके बाद पुआल जो होता है, जो पराली है, यहाँ पर मिल जाता है, बहुत आसानी से मिल जाता है, सस्ता भी मिलता है। दलहनी भूसा तो काफ़ी महंगा पड़ जाता है, क्योंकि बाहर से यहाँ से झारखंड में होता नहीं है तो बिहार से या तो फिर कहीं से मंगवाती हैं। तो पराली जो खिलाती है उसमें दाना वगैरह मिला करके ये देती हैं, और दलहनी भूसा में कोई दाना मिलाने की जरूरत नहीं पड़ता है, वो आराम से ऐसे भी बकरी खा लेती हैं। क्यों मैडम?
हाँ, बहुत अच्छा।
तो हरा चारा की अगर बात करें तो हरा चारा भी मैडम देख रहे हैं यहाँ पर नेपियर वगैरह ये सब लगाए हुए हैं, तो ये कितनी भूमि में लगाई हैं आप?
हाँ, दो तीन कट्ठा में लगाए हैं।
अच्छा, तो यहाँ से भी काट करके बकरियों को देती हैं?
हाँ, बकरियों को देते हैं काट के। शाम शाम को काट दे काटते हैं, सुबह को दे देते हैं खिलाने के लिए।
कितना को? तो शाम को काटती हैं, सुबह में देती है, ऐसा क्यों?
कि उसमें कोई भी रहता है कीटाणु वगैरह तो सब रात भर में मरता है, सुबह खाती है। दूध के मात्रा ज़्यादा रहता है, नमी रहता है, इसी कारण से सुबह।
चलिए, बहुत अच्छी जानकारी आपके द्वारा मिल रही है हमारे भाइयों को, और काफ़ी बढ़िया है, चूँकि ट्रेनिंग नहीं की है फिर भी आज वैज्ञानिक तरीके से बकरी पालन कर रही हैं दोस्त। और रियल में मैं बता दूं कि चूँकि सब कुछ जानती है लेकिन कैमरे के सामने आकर के नहीं बोल पा रही हैं। हरा चारा खिलाने का इनका जो तरीका है वो भी काफ़ी बढ़िया है, ऐसा होना भी चाहिए। एट ए टाइम अगर काटे हैं उसी समय बकरियों को खिला रहे हैं तो कहीं ना कहीं दिक्कत होने वाली है बकरियों को। तो ये शाम को काटती हैं और सुबह में खिलाती हैं वो हरा चारा। वो अभी देख पा रहे होंगे खिलाने का जो तरीका इनका है इसी तरह से है, टांग करके खिलाती है बकरियां यहाँ पर आराम से, बच्चे मेमने भी है आराम से खा सकती हैं।
तो बहुत बहुत धन्यवाद मैडम, बहुत अच्छी जानकारी आपके द्वारा और बहुत सच्ची जानकारी आपके द्वारा हमारे किसान भाइयों को मिली।
आपका भी धन्यवाद मेरे फार्म पर आने के लिए।
तो दोस्तों आपने सुना मैडम की सारी बातों को, कहाँ पर ये फार्म है शुरू में ही मैंने स्क्रीन पर डाल दिया है कि कहाँ पर ये फार्म स्थित है, झारखंड में है, धनबाद के समीप इनका फार्म है। और क्या करती हैं, कैसे मैनेज करती हैं, इस फार्म को कैसे चला रही हैं, कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की गई है आज की वीडियो में। तो दोस्तों आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India tip channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।